1857 की क्रांती 90 साल पहले ही आजाद हो गया तब प्रयागराज फिर कैसे बना गुलाम जानिये यहाँ बृतानिय हुकूमत में जब जब यह नाम लिया जाता है तो अंग्रेज काँ पुटते हैं कौशांबी के महगाव निवासी क्रांतिकारी मौलाना लिया कतली खान की नाम की अंग्रेजों में काफी दहशत थी वश 1857 में क्रांतिकारीों की अगुवाई करते हुए मौलाना ने इलहाबाद की सदर तहसील पर कबज़ा कर लिया कई अंग्रेज मारे गहे थे और आदे से ज़ादा भाग गए थे पूरी रियासत पर कपजा करने के बाद 7 जून 1857 से 17 जून 1857 तक करीब 11 दिनों तक मौलाना ने अपनी सरकार चलाई थी एवीवी के मद्यकालीन वा आदूनिक विभा के इतिहास के प्रोफेसर योगेश तिवारी ने बताया कि 1857 में जब हिंदुस्तानियों ने अंग्रेजों के खिलाब बगावत का बिगुल बजाया और अवद में इसे जोर शोर से आगे बढ़ाया जा रहा था उस वक्त बगा आगराज में बगावत की अवाज वहां की पंडों ने उठाई थी पर इलाबाद के अवाम ने इस जंग में कबायत के लिए मौलवी लियाकत अली को चुना ये जंग बहुत लंबी तो नहीं चली और बागियों को हार कमू भी देखना पड़ा था पर उन्होंने जिस बहा पंचायत बुलाई गई और पंचायत में निर्ने लिया गया कि जनिता और सेन एक 6 जून को एक साथ हमला बोलेंगे अंग्रेजों को पता चल चुका था कि बनारस से भी आ रहे हैं क्रांतिकारी भी किले पर हमला बोल सकते हैं ऐसे में किले की सुरक्षा और कड़ी कर दी ग बनारस से आने वाली सड़क की और मोड दिया गया था इसके अलावा शेहर की और अलोपी बाग में देशी सवारों की दो तुकडियां तैनात होई और किले में पैसर तोप जी 400 सिख गुर सवार और पैदल सैनिक तैनात कर दिये गए थे बलिदानियों की याद में बने डिजिटल गैलेरी उन्होंने बताया कि क्रांतिकारियों को इत्यास में कोई स्थान नहीं मिल पाया है इसलिए मैं संग्राले समीती का सदस्य होने के नाते ये मांग करता हूँ कि पार्क में 1857 की क्रांतिकारियों की स्मृतिम में डिजिटल गयालेरी स्थापित की जाए एक साथ लडे थे हिंदू मुस्लिम भारत भागी विदाता सयून जक वपत्रिकार वीरेंद्र पाठक ने बताया कि अंग्रेजों के खिलाब हिंदू मुसलिम एक साथ लडे थे इससे शहर को पहली आजादी मिली थी आज होंगे कारेक्रम भारत भागे विदाता की ओर से 7 जून से 16 तक प्रयागराश में पहली आजादी का उत्सब ओनलाइन मनाया जाएगा एतिहास एक नीम के पेड के नीचे शहीदों को नमन किया जाएगा